कि यह लो गाईज वेलकम टो एन अदर पार्ट अफ वेब डिजाइनिंग कॉर्स तो आज की इस पार्ट में हम लोग सिखेंगे डी आईव के बारे में तो बेसिकलि डीव होता है क्या और डीव कहां यूज करेंगे कैसे यूज करेंगे उसके बारे में हम लोग आज की है बेसिक स्ट्रक्चर में ने बना लिया और उसके साथ हम लोग का जो css फाइल को यहां पर एट की और कुछ नहीं की है हमें तो अब लोग अभी हम लोग क्या करेंगे यह डीव के बारे में जानेंगे ओके बेसिकल मैं आपको बता दूँ यह जो डीव के बारे में बत बहुत जगे यूज होती है जो की वेबसाइट को एक आची लोग देने के लिए और बहुत सारे चीज़ के लिए इसे यूज भी करा जाता है तो आज हम लोग जो भी सीखेंगे आज से जो भी पार्ट हम लोग की होगा जो तीन-चार पार्ट होगा यह डिविजॉन के बा होग, तो अभी नोग यहां पर body में मेंसिन करेंगे, यहां पे तो आप लोग को पता है कुछ भी output नहीं मिलेगी क्योंकि हम लोग ने body के अंदर कुछ आभी mention की नहीं है. तो अभी हम लोग क्या करेंगे? इस body के अंदर add करेंगे div, क्योंकि हम लोग div class कर रही है, दिव तो दिव यूज़ कर रहे है हम लोग HTML ओके मैंने यह दोनों को लिखा और सेब करा और उसका output आप देखा यहां पर मैंने जो CSS class और HTML class लिखी थी वो यहां पर आपको दिख रहा होगा ओके यह उपर नीचे ओके दिख रहा होगा तो अभी हम लोग को क्या करना है ना उसे color करना है और बहुत साथ चीज़ हम लोग करना पड़ेगा तो उसके लिए हम लोग अभी क्या करेंगे div के अंदर चलेंगे space देते हैं हम लोग style background color तो background color हम लोग अभी देते हैं इससे देते हैं और इसमें भी हम लोग वह सेम चीज़ यूज़ करेंगे क्या style background color और background color में हम लोग यूज़ करेंगे यह इसे यूज़ कर लेते हैं यह मैंने save किया और उसका output आप देखो यहां पर आपको उपर रिच होगे दिख रहा होगा उसके color हम लोगों ने कर दी है ओके यह दो चीज़ हमने add कि है css class और html class करके और यह जो color है उपर नीचे रख्यों यह तो अभी हम लोग क्या करेंगे ना उसकी height mention करेंगे उसकी उर्थ mention करेंगे यह सब चीज़ हम लोग mention करेंगे तो उसके लिए हम लोग यहां पर space देंगे और height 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 कितना रहेगा हमारा मान लोग हम लोग height जाते हैं 200 ओके और उसकी उर्थ जो होगा हम लोग ने अब भी रखेंगे 300 ओके वह सेम चीज़ हम लोग इधर भी add करेंगे तो मैंने सेब किया और अब भी output देखो यह आपको output देखने को मेल जाएगी जो कि हम लोग ने उर्थ उसकी mention की है और हाइड भी mention की है यहां पर आप लोग एक बात notice करो है हम लोग ने जो टेबल बेगराब बनाते थे वहां पर क्या होता था यह साइड साइड में आता था मगर यह डीव में क्या हो रहा है यह उपर नीचे कर आ रहा है तो हम लोग इसे site में अगर लाना है तो उसके लिए हम लोग किया करेंगे यहां पर मेंशन करेंगे लग करेंगे float ओके left हम लोग ने float उसकी है और कहां पर हम लोग रखना चाहती है लेफट में, यहां पे हम लोग वह ही सेम चीजी उसक्रएंगे, फ्लोट, अगर यहां पे left ही है, अगर हम लोग यहां पे right करना चाहेंगे, तो क्या हुआ, फहले हम लोग left देखते हैं, यहां पे देखो, कि ये last में आओ ये जो 2ू for हम लोगों ने बनाई है यह teek में रही है अगर हम लोग इसे राइट मिलना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग क्या ने यहां सिम्पलि यह अटाएส considering सब्सक्राइब और आप देखो यह आप लेट में था हम कॉनन सी कलर को मसला या दो नमर की लाइन को हम लोगों ने किया क्या left में add किया तो इसलिए कहां पर left में दिख रहा है तो इस तरह आप जो भी designing करना चाहो अगर आप left में रखना चाहो राइट में रखना चाहो इस तरह से आप कर सकते हो फेरीजी लिए अब भी हम लोग क्या करेंगे उसे left में रखेंगे तो मैंने सेव क्या ओके इस तरह से आप रख सकते हो फेरीजी लिए यहां पर आप नोटिस करो यहां सेस क्लास एच्टेमिल क्लास उसकी कलर अभी बलाक है अगर उसकी कलर हम लोगों को अगर चैंज करना होगा तो कैसे हम लोग चेंज करेंगे हम लोग ने background की color change की है अगर text की color चेंज करना चाहे तो हम लोग क्या करेंगे अभी इसके अंदर चलेंगे और यहां पर लखेंगे color आपको जो भी देना पड़ेगा यहां पर मैं red रे उसकरता हूं सेब करां और उसके output अब देखो CSS class की जो color था black से अभी red हो चुकी है ओके यह देखो यहां पर notice करो black से अभी red हो चुकी है यहां पर मैं बड़ा करता हूं यह देखो black से अभी red हो चुकी है तो इससी कोडिंग को यूज करके अप आपकी जो div बना सकते हो डीव बनाके उससे coloring कर सकते हो background दे सकते हो उसे left right कर सकते हो very easily और text की color को भी आप very easily उसे मतलब बदल सकते हो जो भी चाहिए करना चाहो इस div की मदद से हम लोग कर सकते हो अगर यहां पर भी हम लोग एड करना चाहेंगे color add करना चाहेंगे तो वह सेम चीज हम लोग करेंगे जो की यहां पर लिखेंगे और जो अभी color आप देना चाहो green यह लोग मैंने add किया और उसे save किया मैंने और Alt L हुओ मैंने आपको बता आया था उसका फॉलो करो और जो नेक्स्ट की दो तिन चार वीडियो आएगे ना वहुत इंपोर्टन होगी आपके लिए उसके बारे में यह जो डीप के बारे में हम लोग और भी बहुत सारी नॉलेज हम लोग गेन करेंगे और आज के लिए वाशत यतने ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत इंपोर conservative class को मत करिएंगा ओके वीडिऑ को को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भिलेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाइग